FW प्रियोजना में कारिरत कांगरेचंबा की बिलेज ग्रूप और्गेनाईजर ने धरमशाला में हिमाचल परदेश पनविभाग सुसाइटी पधान शुश्मा यादब को अपनी मांगो से अगट करवाया धरमशाला पहुंची दो दर्जन से अधिक बीजियो का कहना है कि ना तो उन्हें सुसाइटी से जोड़ा गया है और ना हिस ना तक बीजियो को पद उन्ती दी गई है बीजियो का कहना था कि बे 13-14 सालों से विभिन परियोजना में सिभाएंते रही हैं FW परियोजना में कारेरत कांगराचंबा की बिलेज ग्रूप ओर्गेनाईजर बीजियो ने धरमशाला में हिमाचल परदेश बन बिभाग सोसाइटी परधान शुश्मा यादब को अपनी मांगो से अपकत करवाया धरमशाला पहुची दोदरजन से अधिक बीजियो का कहना है कि ना तो उन्हें सोसाइटी से जोड़ा गया है और ना ही इस ना तक बीजियो को पदो उन्ती दी गई है पूर्ब सरकार में वीबिन परियोजनाओं में कारेरत कर्मियो को ना तो सोलन स्थित सोसाइटी से जोड़ा गया और ना ही समापरियोजना के बीजियो की तरह सना तक बीजियो को पदो उन्ती दी गई है उन्होंने बन बिभाग सोसाइटी की परधान से बीजियों को यूनियन से जोड़ कर यूनियन के माधम से सोलन स्थित सोसाइटी से जोड़नी की मांग रखी हिमाचल पडेश्ट बन विभाग सुसाइटी परधान शुश्मा यादव ने कहा कि बीजियों ने दो मांगे रखी है यूनियन के साथ जोड़ा जाए और यूनियन के मादम से सुसाइटी से जोड़ा जाए मैंने आशवासन दिया है कि उनकी मांगों को यूनियन कारेकारी की बैटक में रखा जाएगा और सुसाइटी के अधिकारी के समक्ष भी मांगों को उठाय जाएगा प्रयास किया जाएगा कि इन कर्मियों को अनुबंध कर्मियों की तरह रखा जाए इनकी मांगे जायज है और ये सबी प्रशिक्षित भी हैं जो की 14-15 सालों से प्रोजेक्ट में अपनी से बाइंती रही हैं। मैं इनका समर्थन करती हूँ कि सरकार इनकी मांगों को सुने और समस्याओं का समाधान निकाले। मैं अपना परिचे देती हूँ मैं हिमाचल परदेश की वन विभाग सोसाइटी की राजे परधान हूँ और सुश्मा यादम मेरा नाम है और इन्हों ने जो आज मुझे इकठे मिलकर इन्होंने मुझे बुलाया है और इन्होंने अपनी मांगे मुझे जो बताई हैं वो दो हुमा और सुश्मा